हेलो बच्चों, बच्चों अब तक हम दो चैप्टर कर चुके हैं कॉम्प्लेक्स एनालिसिस के। पहला था कॉम्प्लेक्स नंबर और दूसरा हमने चैप्टर किया था जो है एनालिटिक फंक्शन का। अब तीसरा चैप्टर स्टार्ट करेंगे हम conformal mapping का। बच्चों जो तुम्हारे जानते हुए बच्चे होगे थोड़ा उन्हें बता दिया करो जो है, अगर तुम ऐसा अपने अपने में रखोगे, किसी को बताओगे नहीं, तो फिर मैं ऐसा तो मेरा भी थोड़ा सा वो हो जाएगा, दिक्कत हो जाएगी, फिर क्या फ़ायदा होगा, फिर मैं वीडियो बना के मुझे कोई फ़ायदा नहीं होने का, तो मैं वीडियो डालना बंद कर दूंगा। ऐसा मत करिए, अपने जानते हुए को भी बताइए औरों को भी जो है, जिससे कि उन्हें फ़ायदा हो जाए। और जब यदि मान लो तुम्हें पसंद आ रहा है ठीक है, तुम कमेंट भी करिए, उस पर बताइए मुझे। यदि मान लो कोई कमी भी है तो कमी भी बताइए, तो कोशिश करिए। चलिए मैं conformal mapping स्टार्ट करते हैं। जैसा कि हम पिछले चैप्टर में पढ़ चुके हैं एनालिटिक फंक्शन, ऐसे ही यहाँ पर एक मैपिंग है, उस मैपिंग में कुछ विशेषता होनी चाहिए फंक्शन के अंदर, तो उसे conformal mapping कहते हैं। जैसे मैंने यहाँ पर एक फंक्शन लिखी है अपने पास से w equal to f z complex के अंदर। अगर मैं इसके पास अंदर पुट करूं अपने पास से, जहां w है उसको इस तरह से मान लेता हूं और z को लिख लेता हूं मैं x प्लस आई वाई, और ये वन में मैं पुट करता हूं, तो u प्लस आई वी की वैल्यू हो जाएगी हमारी यहाँ पर f के अंदर x प्लस आई वाई। अब इस फंक्शन को जब हम खोलेंगे तो चाहे कुछ भी फंक्शन हो, होगी तो एक्स वाई में ही, फिर उसे हमें ब्रेक कर लेना है रियल और इमेजनरी में, उसके बाद इक्वेट कर देना है रियल और imaginary part, equate real and imaginary part. इससे क्या होगा, जो u इधर साइड में रियल पार्ट है और इधर जो हमारी जो फंक्शन आएगी रियल पार्ट में वो एक्स वाई में होगी, तो मैं उसे इस तरह लिख देता हूँ कि वो u जो होगी वो फंक्शन होगी एक्स वाई की। इसी तरह से जो इमेजनरी पार्ट होगा वो भी फंक्शन होगी एक्स वाई की। तो इन दोनों को मैपिंग या ट्रांसफॉर्मेशन कहा जाता है, इन रिलेशनों को। इन रिलेशन के द्वारा हम करेंगे क्या, जो हमारी z की वैल्यू हम इसके अंदर पुट कराएंगे, फिर w की वैल्यू निकालेंगे, तो w की वैल्यू क्या आएंगी वो ये हमें बताएंगे। तो ये दोनों रिलेशन कहलाते हैं आर कॉल्ड ट्रांसफॉर्मेशन, ट्रांसफॉर्मेशन या मैपिंग कह दीजिए, एक ही बात है। एक छोटी सी एग्जांपल लेते हैं। मान लीजिए हमारे सामने एक फंक्शन आई, w कह दीजिए या एफ जेड कह दीजिए, एक ही बात है। वो फंक्शन आई हमारे पास, मान लीजिए एक मिनट के लिए z plus two plus three i, मान लीजिए ये कोई फंक्शन है, ठीक है। अब इस फंक्शन में हमने पुट करा, जहां z है वहां पर x प्लस आई वाई और जहां w है वहां पर u प्लस आई वी। तो u प्लस आई वी की वैल्यू आ जाएगी हमारी z की जगह x plus i y equal to two plus three i. Equate कर दीजिए रियल और इमेजिनरी पार्ट, तो u बन जाएगा तुम्हारा, रियल पार्ट हो जाएगा यहाँ पर x प्लस टू, ये प्लस है x प्लस टू, और जो इमेजिनरी पार्ट हो जाएगा v बराबर वो हो जाएगा हमारा y प्लस थ्री। तो ये तो जो दोनों रिलेशन है ये कहलाते हैं ट्रांसफॉर्मेशन या मैपिंग। अब यहाँ पर तुम्हें देखना क्या है कि जो जब z की जो वैल्यू इस फंक्शन के अंदर पुट कर रहे हैं तो z खुद x और y पर डिपेंड है। मतलब जैसा कि तुमने रियल फंक्शन पढ़ी है, एक रियल फंक्शन की एग्जांपल देता हूं मैं तुम्हें। मान लो y इक्वल टू लिखा हुआ है एक्स स्क्वायर और तुमसे कहे कि इसको ट्रेस करके दिखाइए, इसका ग्राफ बना के दिखाइए, तो तुम करते क्या हो, इसमें x की वैल्यू अपने पास रखते जाओगे और y की वैल्यू निकालते जाओगे। मान लीजिए तुमने x की वैल्यू वन रखी तो y की वैल्यू वन आ गई, x की वैल्यू तुमने टू रखी तो y की वैल्यू फोर आ गई, फिर थ्री रखी तो इसका मतलब नाइन आ गई। और यदि तुमसे कहा जाए इनको ड्रॉ करिए, प्लॉट करिए, तो इन्हें तुम बड़े आराम से प्लॉट भी कर दोगे। सपोज करिए हमने यहाँ पर एक एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस ड्रॉ करी, तो जो वैल्यू तुमने अपने पास से पुट करी है उनको हम इनपुट बोलते हैं, इनपुट वैल्यू, तो वो हम दिखाएंगे इस लाइन पर। जैसे वन रखा, फिर टू रखा, फिर थ्री रखा और भी रखेंगे, और जो y की वैल्यू निकलती है वो हम इस लाइन पर दिखाते हैं। कहने का मतलब जो हम इनपुट करा रहे हैं और जो हमें आउटपुट हो रहा है वो सारा का सारा हम एक पेपर पे ही शो कर रहे हैं, और इसी पेपर को बोलते हैं हम कार्टेशियन प्लेन। तो यहाँ पर रियल फंक्शन की ये यही विशेषता होती है कि एक प्लेन से ही सारा काम हो जाता है, इनपुट भी यहीं करा रहे हैं, आउटपुट भी यहीं दिखाई दे रहा है। तो जैसा वन वन हुआ तो वन हमने इनपुट कराया था, वन हमारा आउटपुट हुआ, फिर हमने टू इनपुट कराया तो आउटपुट हुआ हमें फोर, फिर उसके बाद में थ्री इनपुट कराया तो मिला हमें नाइन, थ्री नाइन। फिर हमने इन सबको मिला देते हैं तो एक कर्व बन जाता है इस तरह का। लेकिन कॉम्प्लेक्स में ऐसा नहीं है। देखिए कॉम्प्लेक्स में क्या है, जब तुम यहाँ पर z की वैल्यू भर रहे हो तो x प्लस आई वाई, तो z खुद डिपेंड है x और y पर, तो z को ही दिखाने के लिए जो हम इनपुट करा रहे हैं, z की वैल्यू जो इनपुट करा रहे हैं वो खुद x और y पर डिपेंड है, उसमें रियल पार्ट भी है, इमेजिनरी पार्ट भी है। इसका मतलब ये हुआ कि जो हम वैल्यू को इनपुट कराएंगे उसके लिए भी हमें एक प्लेन की जरूरत पड़ेगी, और जो हमारा आउटपुट आएगा w, तो वो भी खुद उसका रियल पार्ट भी होगा, उसका इमेजिनरी पार्ट भी होगा, तो उसे भी रिप्रेजेंट करने के लिए हमें एक अलग प्लेन की जरूरत पड़ेगी। एक मैं तुम्हें रफली एक एग्जांपल करके दिखाता हूँ, तभी तुम्हें ये सब समझ में आएगी कि मैं कहना क्या चाह रहा हूँ।
एक मिनट बच्चों जरा, मैं एक एग्जांपल ले रहा हूं और उसे तुम्हें समझाने की कोशिश कर रहा हूं कि हम कहना क्या चाह रहे हैं। मान लीजिए हमारी कोई फंक्शन ऐसी है जो अभी ली थी उसे ले तो या दूसरी ले लीजिए, कोई दिक्कत नहीं है उसे। एफ जेड इक्वल टू है मान लीजिए जेड प्लस टू, सिंपल सी फंक्शन ले ली मैंने ये, ठीक। अब हम इसमें जेड की वैल्यू पुट कराएंगे और डब्ल्यू की वैल्यू निकालेंगे। अब जेड की वैल्यू तुम क्या रखोगे, कॉम्प्लेक्स में रखोगे। डब्ल्यू की जो वैल्यू आएंगी वो भी कॉम्प्लेक्स में ही आएंगी, रख कर देख लीजिए। सपोज करिए किसने जेड की वैल्यू ये रखी one plus i, two plus zero, zero i, कुछ भी रख लीजिए वो तो कोई दिक्कत नहीं है, थ्री प्लस फोर आई, ऐसा तुम जेड की वैल्यू रखते जाओगे इसके अंदर। फिर डब्ल्यू की वैल्यू तुम निकालोगे। जब तुम ये वैल्यू यहाँ पर रखोगे तो रियल पार्ट हो जाएगा थ्री, इमेजिनरी पार्ट आई रहेगा। जब ये वैल्यू यहाँ पर रखोगे तो जेड की वैल्यू टू रखी तुमने तो फोर हो जाएगा, इमेजिनरी पार्ट जीरो हो जाएगा। फिर जेड की वैल्यू तुम यहाँ पर रखोगे तो रियल पार्ट तुम्हारा थ्री और टू फाइव हो जाएगा और इमेजिनरी पार्ट तुम्हारा फोर आई हो जाएगा। अब तुमसे कहे कोई कहने लगे इन्हें शो करिए प्लेन में, तो अब यहाँ सोचिए कि जो हमारा जेड है खुद उसके रियल और इमेजिनरी पार्ट है, तो जेड को दिखाने के लिए जो हमने इनपुट किया है उसके लिए भी हमें दो लाइन की जरूरत पड़ेगी, एक पर दिखाएंगे रियल पार्ट और एक पर दिखाएंगे इमेजिनरी पार्ट। तो मैं एक बार जो जेड की वैल्यू मैंने इनपुट कराई है पहले उन्हें दिखा देता हूं मैं तुम्हें, जो हमने जेड की वैल्यू इनपुट कराई उन्हें शो कर देते हैं। चलिए हमारी लाइन नहीं चल पा रही, हम सिंपल ही ड्रॉ कर लेते हैं। ध्यान देना, ये हमारी एक्स एक्सिस है, ये वाई एक्सिस है। यहाँ पर मैं जेड की वैल्यू दिखाऊंगा, इसलिए मैं सब बोल रहा हूँ, उसका नाम रख रहा हूँ जेड प्लेन, जिसमें जेड की वैल्यू शो की जाएगी। पहली वैल्यू है वन प्लस आई, इसका मतलब रियल पार्ट वन है, इमेजिनरी पार्ट वन है, तो इसका मतलब पॉइंट बन गया वन वन, तो वन वन शो कर दीजिए, वन वन यहाँ ले लिया हमने, ये आ गया हमारा पहली वैल्यू जेड की, वो आई वन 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 और वन। अब देखो मैंने कल भी एक वीडियो बनाने की कोशिश करी थी, मगर ठीक है मैं पहले वीडियो बना देता हूँ, लेकिन ये हमारा पेन थोड़ी प्रॉब्लम करने लगा। कल भी यही दिक्कत थी, मैंने वीडियो कई बार बनाई, बीच में ही इस पेन ने धोखा दे दिया, वीडियो बीच में ही रोकनी पड़ गई। ठीक है, अब यही प्रॉब्लम अब करने लगा ये, जबकि इससे पहले सुबह भी पढ़ाया इससे, तब कोई प्रॉब्लम नहीं हुई, फिर ये दिक्कत करने लगा। अब देखो यहाँ पर फिर हम जेड की दूसरी वैल्यू इनपुट कराते हैं टू जीरो, तो रियल पर टू दिखा दीजिए और वाई कितना है जीरो है, तो यहाँ बैठ जाएगी लगभग। अब देखो ये दिक्कत खड़ी होगी, अब कराऊं कैसा इसको, जो है ये चल नहीं रहा। यहाँ आ गया टू जीरो।
एक मिनट रुको बच्चों, ये टू जीरो आ गया। अब दूसरा पॉइंट हम, तीसरा पॉइंट हमारा थ्री फोर, तो थ्री फोर एक्स पे थ्री ले लीजिए, वाई पे फोर ले लीजिए। सपोज करिए यहाँ पॉइंट बैठ गया थ्री फोर, ये आ गया, ठीक। तो ये वैल्यू हमारी जेड की है, इस ये एक वैल्यू ये है जेड की, एक ये वैल्यू है, एक ये है। मान लीजिए इनके नाम रख दिया मैंने, इसे जेड वन कहा, इसे जेड टू कहा, इसे मैंने जेड थ्री कहा। अब हम देखना चाहते हैं जो हमारे आउटपुट हुआ है वो क्या हुआ था। आउटपुट डब्ल्यू है, तो डब्ल्यू को दिखाने के लिए मुझे दूसरे प्लेन की जरूरत पड़ेगी। इसको हम कहेंगे डब्ल्यू प्लेन। डब्ल्यू प्लेन का हमने रियल एक्सिस मानी थी यू और इमेजिनरी एक्सिस मानी थी वी। तो देखो थ्री वन, तो थ्री यहाँ पे एक्स पे थ्री, यू पे थ्री और वी पर वन ले लीजिए। तो मान लीजिए यहाँ को वैसे अंदाज तो लगा रहे हैं, एक पॉइंट तो लेना है। मान लीजिए ये है हमारा थ्री वन। अब कोई पूछ लेगा थ्री वन जो ये इमेज आई है, डब्ल्यू की जो वैल्यू आई है वो किसकी आई है, ये जेड वन की आई है। जबकि जेड वन क्या था, वन वन था, और कहाँ गया वो मैप हुआ थ्री वन पर। कहने का मतलब ये थ्री वन है वो वन वन की इमेज हुई इस मैपिंग के द्वारा। और यदि इसी तरह से हम देखा जाए कि दूसरे पॉइंट की इमेज क्या आई, टू प्लस जीरो आई की इमेज आई थी फोर प्लस जीरो आई, तो फोर यहाँ आएगा, थोड़ा आगे ले लीजिए, ये रहा फोर और जीरो, तो ये हमारा डब्ल्यू टू मान लीजिए। तो डब्ल्यू टू क्या है, डब्ल्यू वन, डब्ल्यू टू की, जेड टू की, सॉरी जेड टू की इमेज है। इसी तरह से हमने जेड थ्री की इमेज निकाली थी, वो आई थी फाइव फोर, तो फाइव फोर यहाँ पे फाइव ले लीजिए, फोर पे को ले लीजिए, ये आ गया फाइव फोर। तो ये हमारा हुआ मान लीजिए डब्ल्यू थ्री। फिर सुन लीजिए, ये हमारा जेड वन है, ये हमारा जेड टू है, ये हमारा जेड थ्री है। जो हमारी ये वैल्यू निकल कर आई वो डब्ल्यू वन आई, ये वैल्यू डब्ल्यू टू आई और ये वैल्यू हमारी डब्ल्यू थ्री आई, ये रही। तो इस तरह से कॉम्प्लेक्स के अंदर जो इनपुट कराया जाता है उसको भी एक अलग प्लेन में दिखाना पड़ता है और जो आउटपुट होता है उसे भी एक अलग प्लेन में दिखाना पड़ता है। तो जिसे हम जो इनपुट कराएंगे उसे जेड प्लेन में दिखाएंगे और जो आउटपुट आएगा वो हमारा डब्ल्यू प्लेन में दिखाया जाएगा। जबकि रियल में ऐसा नहीं होता। रियल फंक्शन में क्या होता है, जो इनपुट कराए हो तुम एक्स की वैल्यू और जो आउटपुट निकल रहा है वाई, वो एक ही प्लेन में शो कर दिए जाते हैं। लेकिन कॉम्प्लेक्स में थोड़ी जटिलता है। क्यों जटिलता है? क्योंकि दो दो प्लेन का इस्तेमाल किया जा रहा है, एक प्लेन में हम काम नहीं चला सकते। बस कॉम्प्लेक्स फंक्शनों में यही थोड़ी प्रॉब्लम होती है। अब हम कुछ और आगे करते हैं। देखिए मैंने यहाँ पर एक, हाँ, एक छोटा सा वैसे एक रफ एग्जाम्पल दिया है, जो मैंने अभी तुम्हें करके दिखाया वही दिया है एक तरह से। देखिए यहाँ पे क्या कहा मैंने, भाई मान लीजिए कोई हमारी फंक्शन है w equal to f z, और उस फंक्शन के अंदर हमने यहाँ पर कुछ अलग अलग वैल्यू भरी z one, z two, z three, z n, ठीक है। और फिर जैसे यहाँ भरी तो w की वैल्यू निकल के आई।
वो भी निकल के क्या आई, W one, W two, W N. तो मैंने यहाँ लिख भी दिया है, डब्ल्यू वन क्या है, जेड वन की इमेज है, डब्ल्यू टू क्या है, जेड टू की इमेज है, डब्ल्यू एन क्या है, जेड एन की इमेज है। तो फिर मैंने यहाँ पर जो वैल्यू मैंने पुट कराई है जेड की, वो तो दिखाई है इस वाले प्लेन पर, और जो हमारी आउटपुट निकली है वो दिखाई है हमने इस प्लेन पर। वैसी रफ दिखाए हैं, कोई हमने कोई फंक्शन नहीं ली ना हमने कोई पॉइंट लिया, हम तो वैसे ही बताया है कि जब इनको दिखाया जाएगा कॉम्प्लेक्स के अंदर तो जो इनपुट कराया जाता है वो अलग प्लेन में शो किया जाता है और जो आउटपुट होता है वो अलग प्लेन में होता है। तो जेड प्लेन में जो हमें शो करी है ये है, ये जेड की value Z one, Z two, Z three, Z four, और जो हमारे इनकी इमेज आई निकल के वो हमने डब्ल्यू प्लेन में दिखाई है। तो बस इसको शो करा है और कुछ नहीं है इसमें। इससे अगला टॉपिक देखिए, एक एग्जाम्पल लेते हैं। अब मैंने ये एग्जाम्पल दी है कि भाई ये फंक्शन है हमारी कॉम्प्लेक्स के रूप में, और मैं कुछ तुम्हें पॉइंट दे रहा हूं, इन पॉइंटों को मैप करके दिखाइए। जैसे रियल में कहते हैं भाई कोई फंक्शन दे दी वाई और एक्स में, एक्स की वैल्यू दे दी कुछ वैल्यू, और कहा गया कि इन्हें मैप करके दिखाइए। ऐसे ही कॉम्प्लेक्स के अंदर देखना चाह रहे हैं हम कि इन पॉइंटों की इमेज इस फंक्शन के द्वारा क्या है। तो कुछ भी नहीं करना, ये जेड की वैल्यू इसके अंदर बढ़ते जाइए, डब्ल्यू की वैल्यू निकलती जाएंगे, बस वही इमेज हो जाएंगे। तो पहले हम इमेज निकालते हैं z equal to one plus two i की। तो इमेज निकाल रहे हैं हम, इमेज निकाल रहे हैं z equal to one plus two i की। तो कुछ नहीं करना, बस इसको फंक्शन में भर दीजिए। तो पुट करना है तो मैं z की जगह वन प्लस टू आई किसके अंदर, इन जो गिवन फंक्शन है सपोज करिए वन है, इन वन में, तो w की वैल्यू क्या आ जाएगी, जब z की वैल्यू ये रखोगे तुम यहाँ पर तो one plus two i plus one minus के आई। इसका रियल पार्ट छांट लीजिए कितना आ गया, इसका रियल पार्ट टू हो गया, इमेजिनरी पार्ट कितना आ गया आई हो गया। W को हम जब लिखते हैं तो u प्लस आई वी में लिख देते हैं, तो इसका मतलब u की वैल्यू टू आ गई है और v की वैल्यू कितनी आ गई है, वन आ गई है। Z को लिखना चाहो तो z को भी लिख लो, x की वैल्यू तुम्हें चल जाएगी पता, x की वैल्यू तुमने क्या रखी है वन, और y की वैल्यू कितनी रखी है टू, और निकल के क्या आई है u की वैल्यू टू और v की वैल्यू वन। अब हमने जो इनपुट कराया है उसे यहाँ दिखाएंगे z प्लेन में, और जो आउटपुट निकला उसे यहाँ दिखा देंगे w प्लेन में। तो इनपुट कराया हमने वन प्लस टू आई, इसका मतलब x पे वन y पे टू, तो मान लीजिए यहाँ कोई ये पॉइंट आ गया वन टू, तो ये हमारी z की वैल्यू जो हमने इनपुट कराई, लेकिन जो आउटपुट हुई वो टू वन पर आई, तो यहाँ पर टू मान लीजिए, वन यहाँ पर मान लीजिए, तो ये आ गया टू वन, ये हमारा इनपुट आया टू वन सॉरी, ये हमारी w की वैल्यू। तो इसका मतलब ये वाला पॉइंट इस पॉइंट पे मैप हो रहा है। तो ये कॉम्प्लेक्स फंक्शन में इस तरह से हम किसी भी पॉइंट की इमेज निकाल सकते हैं। ऐसी जो जो और पॉइंट दिए गए हैं उनकी इमेज तुम निकाल लेना, इसको इसके अंदर भर देना, इमेज निकल जाएगी। ठीक, तो ये तो मैंने अलग अलग पॉइंटों की इमेज निकाली, लेकिन यदि बहुत सारे पॉइंट एक साथ दे दी जाएं, एक ग्रुप में दे दी जाएं, तो उन पॉइंटों की इमेज कैसे निकालेंगे, वो मैंने तुम्हें दो से एग्जाम्पल समझाया। एक एग्जाम्पल लिया मैंने ये कि भाई ये मैपिंग है हमारी या कोई ट्रांसफॉर्मेशन है, और तुम्हें इमेज निकालनी है y equal to zero line की।
अब y equal to zero line का मतलब x axis। अब x axis पे कितने पॉइंट होंगे, इनफाइनाइट पॉइंट। तो मैं एक दो पॉइंट की बात नहीं कर रहा, अभी जो मैंने एग्जांपल दी थी उसमें तो केवल एक दो पॉइंट थे, उनकी इमेज निकाली गई थी, लेकिन अब वो कह रहा इनफाइनाइट पॉइंटों की इमेज निकाल दिखाओ एक साथ। तो कैसे करते हैं वो ध्यान दीजिए। पहले हम उनकी बात कर लेते हैं जो हमें पॉइंट दिए गए हैं। सपोज करिए ये है हमारा जेड प्लेन, जेड प्लेन, और इसमें y इक्वल टू जीरो का मतलब होता है ये लाइन एक्स एक्सिस। तो इस लाइन पर कितने पॉइंट हैं, इस लाइन पर इनफाइनाइट पॉइंट है। अब मैं एक एक पॉइंट की इमेज निकालने लगूं और इसमें रख कर उसे सोल्व करूंगा तो पूरी जिंदगी बीत जाएगी, सारे पॉइंटों की इमेज तब भी निकाल पाऊंगा मैं, क्योंकि इस लाइन पे इनफाइनाइट पॉइंट है। जैसे कि एक पॉइंट सबसे आसान पॉइंट है ये जीरो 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 जीरो। दूसरा पॉइंट देखिए तो दूसरा पॉइंट है यहाँ पर, मान लीजिए, वैसे ही कह रहा हूं मैं तो अंदाज सही, ये पॉइंट ले लीजिए वन जीरो, अगला पॉइंट हमारा वन जीरो। अरे पंद्रह मिनट और चल जाए तो काम पूरा हो जाएगा, लेकिन ये चलने को तैयार नहीं है, बिल्कुल ही बंद हो गया है। तो बच्चों बिल्कुल बंद हो गया, अभी एक काम करना बंद कर दिया, एक मिनट रुक जाइए जरा। और पॉइंट कितने पॉइंट हो सकते हैं, ये वन जीरो है, अगला पॉइंट हो सकता है टू जीरो। अब इसमें इनफाइनाइट पॉइंट है, पॉइंट साइड में भी है, नेगेटिव साइड में भी इनफाइनाइट पॉइंट है। अब इन सारे पॉइंटों को मैप करना है, तो जब भी किसी ग्रुप में बहुत सारे पॉइंट हो तो उन्हें कैसे मैप करते हैं वो मैं बताता हूँ। जो तुम्हें मैपिंग दी गई है उसमें पुट कर लीजिए, जेड की जगह तो रख लीजिए एक्स प्लस आई वाई और डब्ल्यू की जगह भर दीजिए यू प्लस आई। ये इसके अंदर वन के अंदर जो भी मैपिंग दी गई है, जो भी ट्रांसफॉर्मेशन दिया गया उसके अंदर भर दीजिए। तो यहाँ पर आ जाएगा u plus I v equal to हो जाएगा तुम्हारा एक्स प्लस आई वाई और प्लस के वन और माइनस के आई। अब इसमें इक्वेट कर दीजिए रियल और imaginary part, equate real and imaginary part. तो रियल पार्ट यहाँ पे देखें तो u की वैल्यू आ जाएगी x प्लस वन और v की वैल्यू हो जाएगी यहाँ पर y माइनस वन। ये तो इन्हें बोलते हैं हम ट्रांसफॉर्मेशन। ट्रांसफॉर्मेशन कह दो, मैपिंग कह दो, क्योंकि यही बदलेंगे इन पॉइंटों को w प्लेन के अंदर। अब सोचो, अब हमें किसको मैप करना, इन सारे पॉइंटों को मैप करना। तो मैं जैसे इस लाइन को मैप करूंगा ऐसा मैं और कई क्वेश्चन बताऊंगा तुम्हें। मैपिंग चाहते हैं हम किस लाइन की, mapping of line y equal to zero की मैपिंग, इसकी मैपिंग चाहते हैं। तो तुम्हें करना क्या है, इसके द्वारा इसके द्वारा y इक्वल टू जीरो के द्वारा जिसको तुम मैप करना चाहते हो, इसके द्वारा एक ऐसा रिलेशन बनाओ जिसमें u आए या v आए या uv आए, मतलब x y ना आए, और इनकी हेल्प से बनाओ। जो ये ट्रांसफॉर्मेशन है, ये तो ट्रांसफॉर्म करेंगे। देखो ये u x y पे डिपेंड है, u भी x पे डिपेंड है, v y पे डिपेंड है, तो यही तो बदलेंगे किसी भी क्वेश्चन को। कोई इक्वेशन x y में है तो उसे बदलेंगे u v में, तो तो कहते हैं ट्रांसफॉर्मेशन। अरे ट्रांसफॉर्मर मतलब वो होता है घरों पर, घरों पर कहाँ, घरों के मोहल्लों में लगा होता है ट्रांसफार्मर। ट्रांसफार्मर क्या करता है, एसी को डीसी में तो चेंज करता है, तो एक तरह की चीज को दूसरी तरह की चीज में चेंज कर रहा है। तो ऐसे ये कर रहे हैं, ये एक्स वाई में कोई क्वेश्चन होगा तो उसे बड़े आराम से यूवी में चेंज कर देंगे, या यूवी में हो कोई क्वेश्चन तो एक्स वाई में चेंज कर देंगे, तभी तो इन्हें बोल रहे हैं ट्रांसफॉर्मेशन। अब यहाँ पे देखो, हमें ये लाइन है वाई, ये है हमारी एक्स वाई में कार्टेशियन फॉर्म में, और हाँ बदलनी है यूवी में, तो इनकी हेल्प लो ना। तो किसी भी तरीके से एक ऐसा संबंध बना दो जिसमें केवल या तो यू आई या केवल वी आई या you we I, x Y ना आए, लेकिन बनाना इसकी हेल्प से है जिसको तुम बदलना चाहते हो। तो y की वैल्यू यदि मैं इस वाले में भर दूं, इसे मान लीजिए मैं थर्ड कहा, इसे मैंने सेकंड कहा, अगर ये y की वैल्यू मैं थर्ड में भर दूं तो यहां से v इक्वल टू आ जाएगा पुट इन थर्ड, तो v इक्वल टू कितना आ जाएगा माइनस वन। बस इससे ये हमें चला पता कि भाई जितने भी इस लाइन पर पॉइंट होंगे तो W प्लेन में कहां मैप होंगे, ये u है, ये v है और ये है हमारा W प्लेन, तो वो इस लाइन पर मैप होंगे v इक्वल टू माइनस वन। जैसे यहाँ पे x एक्सिस y एक्सिस है, ऐसे यहाँ पे u y v है, तो v इक्वल टू माइनस वन का मतलब क्या है, v पे माइनस वन की डिस्टेंस लो और माइनस वन की डिस्टेंस लेकर एक लाइन ड्रॉ कर दो, ये माइनस वन है और यहाँ पे लाइन लाइन ड्रॉ कर दो, ये रही, तो v इक्वल टू माइनस वन। इसका मतलब है इस लाइन के ऊपर जितने भी पॉइंट हैं वो इस लाइन के ऊपर मैप होंगे। चेक कर लीजिए जाए तुम। चलो सबसे पहले देखते हैं जीरो जीरो, ये पॉइंट है जीरो जीरो, तो जीरो जीरो इस वाले में भर के देखो, z equal to zero plus zero i भर के देखो तो w कितना आएगा वो सोचो। यहाँ भरा तुमने जीरो प्लस जीरो आई तो w की वैल्यू बैठेगी one plus one minus i, इसका मतलब पॉइंट क्या बना, वन माइनस वन बना। तो इसका मतलब ये जो पॉइंट है तुम्हारा जीरो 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 कहाँ मैप हो रहा, वन माइनस वन पर, तो वन माइनस वन कहाँ जाएगा, u की वैल्यू वन आई है और v की वैल्यू कितनी आई माइनस वन, तो इसके ऊपर यहाँ आएगा वन और माइनस वन, तो इसका मतलब ये वाला पॉइंट इस पॉइंट पर जाकर मैप होगा। अगर कोई कहने लगा टू जीरो कहाँ मैप होगा, तो z की वैल्यू भर दीजिए टू प्लस जीरो आई, किसके अंदर, इस मैपिंग के अंदर, तो यहाँ से w निकाल लीजिए, w कितना आएगा। जब z की वैल्यू यहाँ भरोगे तुम टू प्लस जीरो आई, तो इसकी वैल्यू आएगी थ्री माइनस के आई, कुल मिला के क्या बन गया थ्री माइनस वन। इसे चेक करिए कहाँ पॉइंट बैठेगा, तो u पे थ्री है और v पे माइनस वन है, आएगा तो इसी लाइन पर ही यहाँ आएगा लगभग थ्री माइनस वन। इसका मतलब ये वाला पॉइंट जो वन जीरो पॉइंट है, कौन सा था टू जीरो, टू जीरो जो पॉइंट है वो कहाँ मैप हुआ, थ्री माइनस वन पर मैप हुआ। तो इस तरह से हम पूरी लाइन को हमने मैप कर दिया। तो जब किसी बहुत सारे पॉइंटों को एक साथ मैप करना हो तो उसका तरीका यही होता है, जो तुम्हें पॉइंट दिए गए होंगे वो किसी लाइन पर होंगे या किसी कर्व पर होंगे या सर्किल पर होंगे, कहीं पे भी होंगे, उस उसकी इक्वेशन की हेल्प लो और एक ऐसा संबंध निकाल दो जिसमें केवल u या केवल v या uv आ जाए।
बस उससे तुम बड़े आराम से मैप कर दोगे उसे। एक एग्जाम्पल मैं रफली अपने पास से बना के दिखा देता हूँ। मान लीजिए हमारे सामने कोई मैपिंग ये दे दी, वैसे ही ले रहा हूँ मैं एग्जाम्पल सर, W equal to दे दी, चलो इसी मैपिंग को लेते हैं जो ऊपर वाली मैपिंग है उसको ले लेते हैं। W इक्वल टू क्या थी ये मैपिंग, जो ऊपर वाली मैपिंग थी, W इक्वल टू था z plus one, z plus one minus i, ये मैपिंग है। और हमसे कहा जा रहा है एक सर्किल लीजिए, देखो सर्किल बना के देखता हूँ, सर्किल बनता तो है नहीं इससे, जो है बार बार गड़बड़ हो जाती है। कहाँ गया सर्किल, चलो जी ये रहा सर्किल, नहीं बन रहा, हाथ से बनाते हैं। ये रहा सर्किल, ठीक है, ये सर्किल, ये फालतू हो गया थोड़ा सा, इस हटा दूं, इस वाले। ये मैंने एक सर्किल लिया जेड प्लेन के अंदर, ये हमारी एक्स एक्सिस, ये वाई एक्सिस, ये ओरिजिन, ये है जेड प्लेन। और हमसे पूछा जाता है इस सर्किल के ऊपर जितने भी पॉइंट हैं सबको इस मैपिंग से मैप करो, बताइए कहाँ मैप होंगे इस सर्किल के ऊपर जितने पॉइंट हैं। अब इस सर्किल के ऊपर कितने पॉइंट हैं, इनफाइनाइट पॉइंट है, लेकिन सारे पॉइंटों को मैं ऐसे इनफाइनाइट पॉइंटों को इसके द्वारा मैप करने लगा, मतलब इन वैल्यू की वैल्यू यहाँ भरने लगा जेड की जगह, और डब्ल्यू की वैल्यू निकालूंगा तो सदियों बीत जाएंगे क्योंकि पॉइंट इनफाइनाइट है। तो क्या करें हम, हम इसकी इक्वेशन निकाल लें। सपोज करिए इसकी रेडियस वन रखी है, तो वो इन सारे पॉइंटों की मैपिंग कराना चाहता है, या कह दीजिए इस सर्किल की मैपिंग कराना चाहता है। तो हम यहाँ मैपिंग करना चाहते हैं किसकी, सर्किल की। पहले एक मिनट को पहले से तोड़ तो लें, इसे हम ब्रेक कर लेते हैं। इसमें पुट कर लीजिए वही अपना जेड की जगह कितना एक्स प्लस आई वाई और डब्ल्यू की जगह लिख लीजिए यू प्लस आई वी. तो ये बन जाएगा u plus i v equal to हो जाएगा एक्स प्लस आई वाई और प्लस के वन माइनस के आई। तो इसका ट्रांसफॉर्मेशन क्या बनेंगे वो देखिए, u की वैल्यू तो आ जाएगी तुम्हारी x प्लस वन और v की जो वैल्यू हो जाएगी वो हो जाएगी y और plus one, y minus one, ये बन गया। ऊपर कर दिया था मैंने, वो ये रहा। अब हम किसकी मैपिंग करना चाहते हैं, हम चाहते हैं सर्किल की मैपिंग। तो यहां लिखेंगे हम मैपिंग ऑफ सर्किल। सर्किल की इक्वेशन हम जानते हैं, रेडियस वन डाली है मैंने, सेंटर ओरिजिन लिया है। ये जितने भी कॉम्प्लेक्स नंबर इसके ऊपर होंगे उनका रियल पार्ट यहाँ रखो, इमेजिनरी पार्ट यहाँ रखो, सेटिस्फाई करेगा। अगर मान लो तुमने यहाँ पर पॉइंट लिया तो क्या पॉइंट होगा यहाँ वन जीरो रख के देखो, सेटिस्फाई नहीं करेगा।
कोई पॉइंट यहाँ लोगे तुम जीरो वन तो वो भी सेटिस्फाई करेगा। तो हम एक एक पॉइंट के नहीं, हम पूरे सर्किल पर जितने पॉइंट है सबकी इमेज निकालेंगे। तो कुछ नहीं करेंगे, ध्यान दीजिए, इसकी सहायता से, इसकी सहायता से एक संबंध ऐसा बना दीजिए जिसमें u या केवल v या दोनों आ जाए, बस x y ना आए बस। तो कैसा बनाएंगे, हम एक काम करेंगे, बाई सेकंड से x की वैल्यू निकाल लेंगे तो u माइनस वन आ जाएगी, बाई थर्ड से हम y की वैल्यू निकाल लेंगे तो वो v प्लस वन आ जाएगी, और इसे पुट कर देंगे सर्किल की इक्वेशन में, पुट इन फोर्थ। जब हम इसे फोर्थ में रखेंगे तो ये ऐसी बनेगी, यहाँ u माइनस वन का स्क्वायर अब प्लस v प्लस वन का स्क्वायर इक्वल टू कितना आ जाएगा वन। अब तुम देखो सोचकर, जो ये u v में रिलेशन बना, ये रिलेशन क्या है सोचो। जो u v में रिलेशन बना, ये रिलेशन खुद एक सर्किल है। चेक करो, तुम्हें याद होगा कार्टेशियन फॉर्म में सर्किल की इक्वेशन होती है x माइनस एच। तो फिलहाल तो यहाँ पे u है हमारा, u माइनस एच का स्क्वायर प्लस v माइनस के का स्क्वायर इक्वल टू रेडियस वन मतलब r का स्क्वायर। तो यहाँ पे जो सेंटर होता था, सेंटर होता था h के, तो h की वैल्यू यहाँ पे कितनी है, h की वैल्यू है वन, k की वैल्यू कितनी है माइनस वन, तो सेंटर इसका वन है और रेडियस कितनी है वन है। तो इसका मतलब यह है कि ये सारे जितने भी पॉइंट है सर्किल के ऊपर, वो एक सर्किल के ऊपर ही मैप होंगे। ये मान लीजिए डब्ल्यू प्लेन है, लेकिन डब्ल्यू प्लेन में सर्किल कहाँ बनेगा, जिसका सेंटर है वन माइनस वन। तो सेंटर यहाँ ले लीजिए, ये रहा वन और ये रहा माइनस वन, ये रहा। तो सेंटर यहाँ बैठेगा, ए, इस तरह का सर्किल बनेगा ये, क्योंकि रेडियस कितनी है वन है, तो ये डिस्टेंस भी वन है, ये भी डिस्टेंस वन है, तो ऐसा सर्किल होगा। तो इसका मतलब जितने भी इसके ऊपर पॉइंट आएंगे वो इस सर्किल के ऊपर आएंगे, ठीक है। ये यू एक्सिस है, ये वी एक्सिस है। अगर तुम्हें विश्वास नहीं हो रहा तो इसका कोई एक पॉइंट पकड़ लो सर्किल के ऊपर, इसमें रखो इस मैपिंग के अंदर, डब्ल्यू निकालो तो डब्ल्यू हंड्रेड परसेंट इस वाले सर्किल के ऊपर आएगा। चेक कर लीजिए। सपोज करो हमने जेड की वैल्यू वन जीरो, कहने लगा वन प्लस जीरो आई भरी इसके अंदर, जेड की वैल्यू इस पॉइंट की मैं देना चाहता हूं मैं, तो मैंने रफली काम कर रहा हूं मैं, जेड की वैल्यू क्या भर दूं वन प्लस जीरो आई, इसके अंदर वन के अंदर। जब मैं वन के अंदर यहाँ भरूंगा तो डब्ल्यू की वैल्यू देखो क्या बैठेगी, वो बैठेगी वन और वन टू, टू माइनस के आई बैठेगी। कहने लगा पॉइंट क्या बना टू माइनस वन, तो सोच के देखो टू माइनस वन पॉइंट कहाँ होगा इसके अंदर। यू की वैल्यू टू आई, वी की वैल्यू माइनस वन आई, तो यू की वैल्यू टू लेनी है, तो टू जाएगी यहाँ तक की वन है तो इससे आगे जाएगी, ए हमें पता है सेंटर है तो यहाँ तक की टू होगी, यहाँ तक की, तो यू की वैल्यू टू है और वी की वैल्यू कितनी है माइनस वन है, तो ये दूरी कितनी माइनस वन तो है, तो इसका मतलब ये वाला पॉइंट यहाँ है टू और माइनस वन, इस सिरे पर, इस डायमीटर के इस सिरे पर। इसका मतलब ये हुआ कि जो ये वाला पॉइंट है हमारा वन जीरो वन जीरो कहाँ मैप हो रहा है, ये इस वाले पॉइंट पे मैप हो रहा है। अगर तुमसे कोई कहने लगा इस वाले पॉइंट को देखिए जीरो वन को, तो जब हम जीरो वन को देखेंगे तो जेड की वैल्यू भर देंगे जीरो प्लस वन आई, तो जब हम जेड की वैल्यू जेड की वैल्यू भरेंगे कितना जीरो प्लस वन आई।
वन के अंदर, तो देखिए w की वैल्यू क्या बैठेगी, w की वैल्यू बैठेगी w बराबर, जब यहाँ भरेंगे i, i सा i कट जाएगा, केवल कितना आ जाएगा वन, तो यह कह दीजिए ये बन जाएगा वन जीरो, ये रहा। तो ये वाला पॉइंट कहाँ मैप हो रहा, वन जीरो पर, तो वन जीरो कहाँ होगा, u की वैल्यू वन और v की वैल्यू जीरो, तो यहाँ मैप होगा, यहाँ ये वाला पॉइंट होगा हमारा वन जीरो। तो ये ऊपर वाला जो पॉइंट है ये इस पॉइंट पर जाकर मैप हो रहा है, लेकिन आर आर सर्किल के ऊपर ही है। तो हम ये बताना चाह रहे हैं यहाँ पर कि इस तरह से तुम किसी ग्रुप में बहुत सारे पॉइंट दिए गए हो तो उनको भी तुम मैप बड़े आराम से कर सकते हो, ठीक है। तो यही हम सिखाए थे इसके अंदर जो है आज की वीडियो में। फिर conformal mapping क्या होती है, अभी conformal mapping mapping नहीं बताई मैंने, ये तो केवल मैप करना बताया कि रियल जो फंक्शन होती है उनमें हम कैसे मैपिंग करते हैं और जो एक कॉम्प्लेक्स में होती है तो कैसे मैपिंग होती है, तो मैपिंग करना समझाया मैंने केवल अभी। अब conformal mapping क्या होगी वो हम अगली वीडियो में बात करेंगे। और बच्चों कोशिश करा करो कि जो और भी तुम्हारे जानते हो, मैंने पहले भी कहा है फिर दोबारा से कह रहा हूँ कि कोशिश करिए कि तुम जो है इनको बताओ किसी को जो है तुम्हारे जानते हुए होंगे उनसे क्या हो, सब्सक्राइब भी करो और देख भी लो उसको, जो फायदा होगा तुम्हें, नुकसान थोड़ा हो जाएगा कोई, फ्री में तो मिल रहा है तुम्हें जो है। तो उससे मान लीजिए तुम सब्सक्राइब नहीं करते या मान लीजिए बताते नहीं हो तो फिर मुझे क्या फायदा बनाने का वीडियो, मैं बंद कर दूंगा जो है। ठीक है बच्चों, थैंक यू।